नमस्कार, मैं सुशीला राय डिमरी, Roz ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं मगज़ क्या होता है, ये चार मगज़ कौन से होते हैं और ये कौन से फल में मिलते हैं, इसके फ़ायदे क्या हैं, सब बताऊंगी। दोस्तों, सबसे पहले हम मगज़ की बात करते हैं। खरबूजे के बीज को छीलकर निकलने वाली गिरी को मगज़ कहते हैं। अब चार मगज़ की बात करते हैं। चार मगज़ का मतलब है चार फलों और सब्जियों के बीज। ये चार मगज़ हैं खरबूज, तरबूज, सीताफल यानी कद्दू और खीरे के बीज। ये चारों बीज हमें किराना स्टोर में आसानी से मिल जाते हैं। इन बीजों में कई पोषक तत्व होते हैं। मगज़ एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन ए, सी और विटामिन ई से भरपूर होते हैं। चारों मगज़ को हम अपनी डाइट में इस्तेमाल कर सकते हैं। गर्मियों में खरबूज और तरबूज दोनों ही फलों का भरपूर उपयोग होता है। बच्चे, बूढ़े और जवान सभी इसे खाना बहुत पसंद करते हैं। खरबूजे का बीज वाला हिस्सा निकालकर पानी में दो दिन के लिए भिगो कर रखने के बाद एक बड़ी छलनी में रगड़कर खुले पानी में धो लें। अब छलनी में केवल बीज रह जाएंगे और सारा एक्स्ट्रा गूदा निकल जाएगा। अब इन बीजों को सुखाकर छील लें और आपके सामने प्रोटीन से भरपूर मगज़ के बीज होंगे। मगज़ के बीज सोयाबीन जितना ही प्रोटीन रखते हैं। आजकल जिनका वक्त ज़्यादातर लैपटॉप या कंप्यूटर पर बीतता है या आप हाई स्टडी कर रहे हैं तो मगज़ के बीजों को अपने नाश्ते में ज़रूर शामिल करें। चारों मगज़ का सेवन गर्मियों में ठंडाई, लस्सी या शरबत के रूप में किया जाता है और सर्दियों में इनको शहद मिलाकर खाते हैं। मगज़ हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन और बुद्धि बढ़ाने का काम करते हैं। मार्केट में मगज़ के बीजों का पाउडर आसानी से मिल जाता है। चारों मगज़ का इस्तेमाल मिठाई, ठंडाई, शरबत व नमकीन में किया जाता है। तो दोस्तों, ये थी कुछ बातें जो मैंने आपके साथ शेयर की। मिलूंगी ऐसी एक नई वीडियो के साथ। Thanks for watching Roz ki Rasoi.